इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मैं आपको दिखा रहा हूं कुशीनगर जिले का ये एक ऐसा गांव है और इस गांव में मैं आपको एक चीज़ ऐसा दिखाने वाला हूं कि आप चौंक जाएंगे इस खबर को देखने के बाद से। मैं बता दूं कि अभी इस समय इतनी भीषण गर्मी है और तापमान की बात किया जाए तो 45 डिग्री तक तापमान गया था और इतने भीषण गर्मी होने के बावजूद भी आपने देखा होगा कि एक वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है कि धान की खेती हुआ है और कहीं ना कहीं आप इस बात से हैरान हो रहे होंगे कि मैं बोला हूँ धान की खेती हो रहा है, तो सही बात है कि इस समय धान की बुआई चल रहा है, लेकिन मैं आज आपको ऐसी खबर दिखाने वाला हूँ कि धान की बुआई नहीं होने वाला है, धान की कटाई होने वाला है। आप देख सकते हैं ये इस तरीके का यहाँ पे आप देखिए ये धान आप देख सकते हैं किस तरीके से कब ये धान बोया गया था कि आज ये धान काटने के लायक हो चुका है, कहीं ना कहीं इसकी कटाई होने वाली है। और जो किसान ने इस धान को बोया है उनसे भी हम थोड़ा बातचीत करने का प्रयास करेंगे कि ये कौन सा धान है और इन्होंने कब बोया कि इतना ये जल्दी तैयार होकर के आपको सामने दिख रहा है। ये आप देख सकते हैं मेरे साथ मौजूद हैं जिनका ये धान की खेती है। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम शारदा सिंह है और मेरा गांव का नाम लघु पश्चिम पट्टी है।
जी। हम्म
यह तहसील कसया है, कुशीनगर जिला है।
हम्म हम्म।
मैं यहाँ का रहने वाला हूँ।
अच्छा ये बताइए आपने जो ये धान बोया हुआ है ये कौन सा धान है?
देखिए यह धान जो है इसका नाम है सरवती।
हाँ, सरबती धान है।
जी।
अच्छा ये कब आपने बोया इसको?
यह इसका बेहन गिराए हम यह बीस मार्च के आसपास।
हम्म अच्छा।
हाँ, और पन चौदह अप्रैल को यह हम इसका रोपाई कर दिए।
हाँ,
हाँ, एक एक धान रोपा जाता है।
एक एक धान रोपा गया है।
हाँ, एक एक।
सोच के देखिए, थोड़ा सा आप नीचे से दिखाइए। ये बोल रहे हैं कि एक एक धान बोया गया है, लेकिन इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात यानी आठ नौ दस दस इतना बढ़िया ये धान जो है ब्याज किया हुआ है कि आप इस धान को देखने के बाद से आपको भी मन करेगा कि मैं भी ऐसा ही धान लगाऊं। अच्छा ये जो आपने बीज लाया था धान का, कहाँ से लेकर आए थे?
यह मैं गया था घूमने के लिए मुरादाबाद, तो मुरादाबाद देखा कि भाई यहाँ पर लोग धान के बीज गिरा रहे हैं।
हाँ। हाँ।
तो हम देखे भाई मुरादाबाद की मिट्टी से तो हमारे गांव की मिट्टी अच्छी है, ये हमारे यहाँ भी हो जाएगा, पानी का भी साधन है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा कि चलो इसको बीज लेते चले। तो करीब करीब हमको भाई दो सौ ग्राम के आसपास था, है ना, एक पैकेट, और हम ख़रीदा और लेकर के चलाया।
हाँ। हाँ। अच्छा एक टोटल कितना है आप धान की खेती की हो?
यह बाईस डिसमिल करीब है, माने साढ़े पाँच कट्ठा।
यानी बाईस डिसमिल साढ़े पाँच कट्ठा।
हाँ,
अच्छा इसमें कौन कौन से आपने खाद दिया हुआ है?
इसमें नीचे तो हमें कुछ खाद नहीं दिया, चूँकि गांव के बगल में हमारा ये चौक है, इसलिए बार बार इसमें चारों तरफ से आता ही है खाद दवा हो करके।
कोई खाद नहीं दिया। हाँ। हाँ। हाँ हाँ पानी तो
केवल दो बार हम यूरिया के छिड़काव किए हैं, सात सात किलो मिला।
छिड़काव किए हैं, नीचे नहीं डाले हैं।
हाँ, ना ना।
आप सोच के देखिए, आप जहाँ पे जब बुआई होता है, धान की बुआई होता है, तो आप उसमें यूरिया, डाई, पोटाश, न जाने कौन कौन से खाद आप हरियाली खाद देते हैं बुआई के टाइम में। लेकिन ये एक ऐसे किसान हैं कि बुआई के टाइम में इन्होंने कोई खाद नहीं दिया था, लेकिन आज ये फसल तैयार हो चुका है, काटने के लायक हो चुका है। कहीं ना कहीं ये बहुत जल्द ये फसल कटाई भी होने वाला। कब ये कटाई कराएंगे इस फसल को आप?
अभी आगे दो दिन के बाद।
दो दिन के बाद से।
हाँ हाँ दो देखने नहीं पक गया है।
अच्छा। हाँ हाँ।
दो दिन के बाद आप खुद ही देख रहे हैं, आप देख ही रहे हैं।
बिल्कुल। आ, सही बात है कि ये धान थोड़ा और नज़दीक से दिखाइए धान को एक बार। आ, धान देखिए ये पक चुका है और बहुत ही अच्छा इसका महक आ रहा है। ऐसे लग रहा है कि बासमती चावल है क्योंकि बहुत ही अच्छा इसका सुगंध आ रहा है। अभी सोच के देखिए ये अभी फसल तैयार हो चुका है। आप सोच के देखिए जब इतना अच्छा इसका सुगंध आ रहा है तो जब इसका आप चावल बनाएंगे खाने के लिए तो कितना अच्छा स्वादिष्ट होगा। अच्छा, इसको कभी आपने इस चावल का खाना खाए हैं?
नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, पहली बार पहली बार।
अभी खाए नहीं, ये पहली बार आपने बोया है। ये सही बात है, कुशीनगर जिले में नहीं, हमको लगता है उत्तर प्रदेश के ये क्या नाम है कि पूर्वांचल में ये हमें पहली बार इस तरीके से खेती देखने को मिल रहा है कि इस समय धान की बुआई शुरू हुआ है और इस समय यही धान की कटाई भी होने वाला है। बहुत ही ये बड़ी खबर।
काट करके पुनः धान में रोपा जाएगा।
फिर से धान रोपेंगे?
हाँ पुनः हाँ।
हाँ, इसका भी बीज जो तैयार हो चुका है।
ना ना ना, अब दूसरा धान अपने यहाँ जो हाँ हाँ मंसूरी या संभा, मंसूरी बोएंगे या संभा धान बोएंगे।
हाँ, अच्छा, दूसरा धान बोएंगे जो अपने तरफ बोया जाता है। अच्छा,
हाँ।
हाँ, अच्छा, ये धान की कीमत क्या है? कितने रुपए किलो से आपने इस धान को मंगाया था?
वहाँ तो सौ रुपये किलो था इसका बीज।
अच्छा, सौ रुपये किलो का बीज था।
हाँ।
हम्म, दो सौ ग्राम कितना धान लगा इसमें बीज?
बाकी हाँ या दो किलो के आसपास है, दो किलो किलो हाँ हाँ दो किलो।
अच्छा, दो किलो लगा हुआ है। आप सोच के देखिए, मैं थोड़ा सा चारों तरफ से मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूं, क्योंकि आपने अभी तक ऐसे खबर नहीं देखा होगा तो इस खबर को जरूर देखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और जितने किसान इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे भी मैं कहना चाहूँगा कि आप भी इस तरीके का फसल लगाइए, धान का खेती कीजिए और आ, क्या नाम है कि आ, स, आ, जब धान की सीजन आए उससे पहले ही आप अपनी फसल को तैयार कर लीजिए। मैं चाहूँगा थोड़ा पूरा इस नीचे से दिखा दीजिए इस खबर को, इस आ, पूरा धान को। आप देखिए मेरे बगल में एक आ, कहीं ना कहीं धान का ही ये रोपाई करने के लिए यहाँ पे जो क्या नाम है कि गिराया जाता है, बीज को गिरा कर तैयार किया गया है। यहीं पे अभी इसको बुआई किया जाएगा और ये धान यहाँ पे कहीं ना कहीं पक चुका है, तैयार हो चुका है, काटने लायक हो चुका है। बाकी मैं आप सभी से कहना चाहूँगा ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, क्या आपके तरफ ऐसी धान की खेती हुआ है कि नहीं हुआ है, आपके तरफ से कौन से खेती होता है, एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।